cancer का मरीज़ जब ठीक होता है ना, तो मैं उनका वीडियोस उठाकर यूट्यूब पे डालता हूँ, सोशल मीडिया चैनल्स पे डालता हूँ, जगह जगह टीवी में ऑन एयर होता है। और जब पेशेंट्स आते हैं तो पेशेंट्स क्या क्यों डालता हूँ, बिकॉज मुझे लगता है कि एक आदमी या एक लेडी जो ठीक हुई है वो अपना जो अपनी खुशी है वो शेयर करना चाह रही है। हमने यही सुना है कि अगर खुशियाँ शेयर करो तो बढ़ती हैं। मेरी जब टीम डिसहार्टन होती है और ऐसे नेगेटिव पड़ती है कि सर हमने एक टेस्टिमोनियल डाला और हमने टेस्टिमोनियल डालने पे चार लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया, very nice, very good, even we have been treated, we even we have been cured and very great sir, and sir can I have your number. और उसके नीचे एक नेगेटिव कमेंट आ जाता है, fraud. पंद्रह लोग उसको पूछने शुरू कर देते हैं, क्यों अपना एक्सपीरियंस बताओ, क्यों क्या हो गया, क्यों क्या हो गया, क्यों क्या हो गया, और वो आदमी गायब हो जाता है। अरे यार, अगर आप किसी को अप्रिशिएट नहीं कर सकते, किसी को fraud बोलने से पहले, खैर हर आदमी को प्रॉब्लम यही है कि हर आदमी किसी को भी अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको पुल डाउन करता है। जब कोई cancer पेशेंट कीमो करा रहा होता है, जब कोई cancer पेशेंट radiotherapy करा रहा होता है, तब कोई लाइन से नहीं लिखता उसके साथ fraud treatment, बेकार ट्रीटमेंट, ये ट्रीटमेंट, वो ट्रीटमेंट। बट कोई अगर आपकी बॉडी के इम्यून सिस्टम को इतना ज़्यादा सक्षम बना रहा है कि आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम फाइट बैक कर रहा है, तो वो फेक ट्रीटमेंट हो गया। जब आपके बॉडी के इम्यून सिस्टम को बढ़ाया जा रहा है तो आप, आप उसको अप्रिशिएट नहीं करोगे, ठीक है, क्योंकि कोई फार्मा कंपनी उसको बैक नहीं कर रही, क्योंकि कोई फार्मा कंपनी की लॉबी उसको बैक नहीं कर रही। आप जितनी कंपनीज देखो, जितना ट्रीटमेंट चल रहा है, सारे के सारे जितने बड़े हॉस्पिटल चल रहे हैं, सब फार्मा कंपनीज की लॉबी से ही चल रहे हैं, सब फार्मा कंपनीज की लॉबी के ही हैं। तो बट क्योंकि एक स्टैंड अलोन आदमी या स्टैंड अलोन डॉक्टर खड़े होकर कह रहा है भाई एक ऑर्गेनिक तरीका भी है ठीक करने का, एक नॉन इन्वेजिव तरीका भी है ठीक करने का, एक सपोर्टिव ट्रीटमेंट भी है करने का, जो CAM के अंडर में आता है, complementary and alternative medicine. Complementary मतलब it can be complementary to chemo, it can be complementary to surgery, it can be complementary to radiotherapy, कि वो उसको कॉम्प्लीमेंट करेगा और उसको एड करेगा कि उसके साइड इफेक्ट्स ना आए। एंड ऑल्टरनेटिव मतलब आप अकेले भी चलने में सक्षम हो, आप अकेले भी रिकवर करने में सक्षम हो। It is an complete alternative to other treatments that you choose from. ये एक दूसरा जरिया भी है, एक दूसरा तरीका भी है आपके ट्रीटमेंट को सहयोग देने के लिए और उसके बिना भी चलने के लिए।